राजस्थान में सुखदेव सिंह की हत्या पर सियासत। राजस्थान में rajput karani sena अध्यक्ष के कत्ल के बाद भाजपा और कांग्रेस भिड़े। श्री राष्ट्रीय rajput karani sena के अध्यक्ष सुखदेव सिंह गोगामेडी की हत्या को लेकर भाजपा और कांग्रेस में आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो गया है। दोनों पार्टियों ने कानून व्यवस्था की खराब स्थिति के लिए एक दूसरे पर निशाना साधा है। दोस्तों, केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने कानून व्यवस्था की स्थिति के लिए राजस्थान में पिछली कांग्रेस सरकार की आलोचना करते हुए कहा है कि अशोक गहलोत सरकार के समय से राज्य में जिस तरह से गैंगवार पनपा, यह उसी का परिणाम है। उन्होंने कहा कि करणी सेना अध्यक्ष को मिली धमकियों के बावजूद उन्हें उस स्तर की सुरक्षा प्रदान नहीं की गई। उधर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता प्रमोद तिवारी ने कहा है कि राज्य में भारतीय जनता पार्टी के सत्ता में आने की जानकारी मिलते ही भारत राजस्थान में अपराध के हौसले बुलंद हो गए हैं। कांग्रेस नेता राजीव शुक्ला ने कहा है कि राजस्थान में उनकी पार्टी के सत्ता से बाहर होने के कुछ दिन बाद ही करणी सेना अध्यक्ष को की हत्या कर दी गई, जो दुर्भाग्यपूर्ण है। गोगामेडी के साथ कमरे में बैठे फिर चला दी गोली। जयपुर पुलिस आयुक्त बीजू जॉर्ज जोसेफ ने कहा है कि तीन लोग सुखदेव सिंह गोगामेडी के आवास पर पहुंचे। उन्होंने उनके सुरक्षाकर्मियों से कहा कि वे गोगामेडी से मिलना चाहते हैं। सुरक्षाकर्मी उन्हें अंदर कमरे में ले गए, जहां उन्होंने गोगामेडी से 10 मिनट तक बात की, फिर उन पर गोलियां चला दी। उन्होंने बताया कि नवीन एक दुकान चलाता था। घटना में संलिप्त दो अन्य आरोपियों का पता लगाने की पुलिस कोशिश कर रही है। रिश्तेदार बोला, पहले से ही मिल रही थी धमकियां। केंद्रीय मंत्री ने केंद्रीय मंत्री ने शांति बनाए रखने की अपील की है।